Smart object versus rasterize. एक Smart Object क्या करता है Photoshop के अंदर और एक रास्टराइज इमेज क्या करती है Photoshop के अंदर, आज इसके बारे में जो अपन जानने वाले हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। मेरा नाम है मनीष सिंह और आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल Digital Manjit. चलिए स्टार्ट करते हैं और पहले तो अपन कुछ एग्जांपल्स देख लेते हैं दोनों के बारे में, फिर उसके बारे में इसके अंदर क्या क्या इसके एडवांटेजेस हैं, क्या क्या डिसएडवांटेजेस हैं, सारी चीजें आज की इस वीडियो के अंदर अपन कवर अप करने वाले हैं। तो स्टार्ट करते हैं पहले इस एक लेयर से, ठीक है। मेरे पास दो दो लेयर्स हैं, मैंने वैसे चार बना के रखी है लेकिन इनमें से दो हाइड हैं। और पहली और दूसरी लेयर में क्या अंतर है वो भी आपको पता चल जाएगा। देखिए एक है कार वाली लेयर और एक है हमारे पास में ये पोर्ट्रेट, राइट। अब इसमें देखिए अगर हमको इसको मेरे को स्केलेबल करना है, राइट, मैं इसको स्केल करता हूँ, let's say मैंने इसको बहुत छोटा सा कर दिया, राइट। मूव टूल से आप छोटा बड़ा कर सकते हैं, राइट। अब मैंने इसको एक बहुत छोटा सा साइज दे दिया, अगर मैं इसको जूम करके दिखाऊं आपको तो एक बहुत ज़्यादा छोटा सा उसके अंदर हमारे पास में वहाँ पे चीज़ दिख रही है, ठीक है। बट अगर मैं वापस इसको बड़ा करना चाहूँ मैं कर सकता हूँ, I can do, but can you see क्या हुआ यहाँ पे, हमारे पास में जो पूरी इमेज की जो है क्वालिटी बिल्कुल खराब हो गई, राइट। हमारे पास में सिर्फ पिक्सलेटेड इमेज जो हमारे पास में मिल चुकी है। ओके, इसको मैं वापस से कंट्रोल जेड करता हूँ, जबकि ऐसी थी वो इमेज, और जब अपन ने एक बार इसको छोटा कर दिया और वापस से इसको बड़ा कर दिया मैंने, तो अपने को कैसी इमेज मिलती है, कुछ इस टाइप की एक ब्लर्ड और एक पिक्सलेटेड इमेज। बट अगर हम बात करें एक दूसरी वाली लेयर की, अगर मैं इसको छोटा बड़ा करता हूँ, let's say मैंने बहुत ज्यादा छोटा कर दिया, ठीक है, वापस से सेम साइज से छोटा बड़ा कर रहा हूँ। अब अगर आप देखें हमारे पास में उस वाली लेयर की क्वालिटी बिल्कुल खराब हो गई, लेकिन इस वाली लेयर की क्वालिटी को बिल्कुल भी लॉस नहीं हुआ। जैसी की जैसी अपन ने छोटी की वैसी का वैसा अपने को वापस रिजल्ट्स मिल गए। How is it possible? So यहाँ पर हमारे पास में काम आते हैं Smart Objects. अब इनके बारे में अपन आगे भी कुछ वीडियोस के अंदर अच्छे से देखेंगे कि इनको अगर अपन को बहुत सारी लेयर्स के साथ में Smart Objects वगैरह बनाने, वो अपन आगे देखेंगे। बट एक सिंगल लेयर को Smart Object कैसे बनाते हैं और क्या एडवांटेजेस हैं वो सब अभी देख लेते हैं। देखिए Smart Objects बेसिकली कैसे होते हैं और इनको आइडेंटिफाई कैसे करना है, अगर आप देखें तो हमारे पास में यहाँ पे दोनों जो लेयर्स है ना, उनके अगर आप थंबनेल को ध्यान से देखेंगे तो हमारे पास में जो सिंपली एक सेकंड में इन दोनों को जो है बंद कर लेता हूँ ताकि आपको जो आइकन है वो एक अच्छे तरीके से दिख पाए। मैं एक व्हाइट कलर पूरा डाल देता हूँ, ठीक है। ये एक लेयर है, सेम मैं कंट्रोल जे करके, ये एक शॉर्टकट है कॉपी बनाने का, तो मैंने कंट्रोल जे किया, कॉपी हो गया। और अगर मैं इसको राइट क्लिक करके कन्वर्ट टू Smart Object करता हूँ, अब देखिए दोनों लेयर सेम है। अब बस मैंने क्या किया, इसको एक Smart Object में बना दिया, तो यहाँ पर एक आइकन बन करके आ गया, राइट। ये आइकन जिस लेयर के ऊपर होगा, which means ये एक आइडेंटिफिकेशन है कि ये जो है लेयर, ये एक Smart Object है। Smart Object वो चीज होती है जिसके लिए Photoshop जो है स्मार्टली काम करता है, उसके जितने भी पिक्सल्स हैं उनका डेटा वो स्टोर करके रखता है। आप कितना भी उसकी स्केलिंग कर लो, लंबी चौड़ी कैसी भी कर लो, लेकिन एट द एंड आपको रिजल्ट्स वैसे के वैसे ही मिलेंगे। क्यों? क्योंकि Photoshop क्या करता है, उनके जो पिक्सल्स हैं उनका डेटा स्टोर करके रखता है, राइट। सेम चीज़ मैंने इनके लिए भी करके रखी है, मैं इसको एक बार हटा लेता हूँ। वो जो दो लेयर्स मैंने हाइड करके रखी थी उनको अनहाइड करता हूँ। अब देखिए इसके ऊपर भी हमारे पास में जो है एक Smart Object का लेवल है और इसके ऊपर भी है, विच मीन्स अभी ये दोनों के दोनों Smart Objects हैं, राइट। अगर अब मैं इसको करके दिखाऊं, मैं गया मूव टूल के ऊपर, मैंने इसको छोटा किया काफ़ी ज़्यादा, एंड देन उसके बाद में वापस से सेम चीज़ बड़ी की। लेकिन अगर आप अब देखें तो हमारे पास में क्या हो गया, बिल्कुल जैसा क्या जैसा हमने छोटा किया वैसा का वैसा same, without pixelating without blurring हमारे पास में सेम इमेज यहाँ पे हमको जो देखने को मिल गई है। सो, ये तरीका होता है Smart Object को यूज़ करने का। और बेसिकली ये अब अगर आप तब यूज़ करना चाहो कि एक ऐसी कोई लेयर है जो कि जिसको आप हमेशा स्केलिंग अप डाउन करते रहते हो, तो उसके अंदर आप ये Smart Objects लगा सकते हो। उससे क्या होगा, Photoshop आपका वो डेटा स्टोर करके रख लेगा और बाद में आप इसको यूज़ करना चाहो आप यूज़ कर सकते हो। और रास्टर इमेजेस के क्या क्या डिसएडवांटेजेस हैं देख लेते हैं। अगर मैं इसको रास्टराइज कर लूँ, इसकी कंट्रोल जे करके कॉपी बना लेता हूँ। पहला तो डिसएडवांटेज आप सभी ने अभी देख ही लिया, इसको रास्टराइज कर लेते हैं। सी राइट क्लिक करना है, रास्टराइज लेयर, ये रास्टराइज हो गया। राइट क्लिक करना है, कन्वर्ट टू Smart Object, ये Smart Object बन जाएगा, राइट, ये बन गया। सो ये तरीके होते हैं रास्टराइज और Smart Object बनाने के। अब इसके डिसएडवांटेजेस ये हैं कि ये कभी भी कोई डेटा स्टोर नहीं करेगा। जैसा आपने उसको दिया, छोटा किया, वो छोटा, उसके बाद में कोई डेटा वापस रिकवर नहीं हो सकता। बट सेम Smart Object क्या करता है, जितनी भी हमारा डेटा है वो सब कुछ स्टोर करके रखता है। तो वो आपके लिए एक अच्छा ऑप्शन होगा अगर आप जो है काफ़ी सारी लेयर्स के साथ में काम कर रहे हो और अगर आपको कोई भी लेयर लॉस्ट नहीं करनी है, ठीक है। ओके, इसके कुछ एडवांटेज ये है कि भाई ये जो है कम डेटा लेता है। सो दैट्स वाई अगर आपका पीसी लो एंड है, काफ़ी लो उसके फीचर्स हैं, लो कॉन्फ़िगरेशन वाला है, तो आपके पीसी पे ज़्यादा लोड ना आए तो आप रास्टराइज इमेजेस यूज़ कर सकते हो। बट अगर आपके पास में पीसी थोड़ा सा भी अच्छा है, उसकी कॉन्फ़िगरेशन अच्छी है, तो आप जो है Smart Objects के साथ में जा सकते हो, राइट। Smart Objects के डिसएडवांटेजेस बस यही है कि ये साइज ज़्यादा लेता है, बाकी और कोई भी डिसएडवांटेजेस Smart Object के अंदर नहीं है। आई होप कि आपको ये दोनों के बारे में अच्छे से समझ में आ गया होगा। अगर अच्छे से समझ में आया है तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल का आइकन दबा दीजिएगा ताकि आपको जो आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशंस मिल पाए। चलिए तो मैं मिलता हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।